Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. दोस्तों, आज के इस video में हम बात करेंगे कि बच्चों के शरीर पर फुंसी होने से रोकने के क्या घरेलू उपाय हैं और क्यों होती है बच्चों के शरीर पर फुंसियाँ। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये video आप लोगों को अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, वर्ष भर में कितने मौसम आते जाते रहते हैं और अपने साथ लाते हैं बीमारियां, जैसे सर्दी में खांसी जुकाम, बरसात में खाज खुजली, तो वहीं गर्मी में फोड़े फुंसियाँ। हमारे स्वास्थ्य के साथ साथ हमारी स्किन पर भी असर डालते हैं। गर्मियों के मौसम में चलने वाली गर्म हवाएं और उनके गरम गरम थपेड़ों से इंसान, बड़े लोगों की हालत ख़राब हो जाती है, तो बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती है। फोड़े फुंसी दोस्तों कई तरीके से होते हैं। फुंसी एक तरह का दोस्तों वैसे तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो चूस नामक बैक्टीरिया के कारण होता है। ये बैक्टीरिया आपके शरीर में प्रवेश कर छोटे लाल दाने के रूप में बन जाता है, फिर बाद में धीरे धीरे बड़ा होने लगता है। शुरू में ये दाना छोटा सा होता है, लेकिन समय के साथ बढ़ता जाता है और इसका रंग लाल हो जाता है। और दोस्तों अगर इसका सही समय पर इलाज ना किया जाए तो फिर बाद में इसमें दोस्तों मवाद पड़ जाता है, जिसे हम पस कहते हैं। दोस्तों फोड़े फुंसी होने के क्या कारण होते हैं? स्किन पर फोड़े फुंसी होने का मुख्य कारण ये बैक्टीरिया ही होता है, जो स्किन पर आए किसी भी घाव के द्वारा स्किन के रोम छिद्रों में चला जाता है और स्किन को नुकसान पहुंचाता है। जिसमें मुख्य कारण होते हैं दोस्तों खून में खराबी होने के कारण, मच्छर के काटने के कारण, बरसात के मौसम में गंदे पानी के कारण, गर्मियों में अधिक मिर्च मसाले खाने के कारण, गर्मियों में आम का ज़्यादा सेवन करना, आसपास का प्रदूषित वातावरण होने के कारण, कच्ची आम्बियों का सेवन अधिक करने के कारण, बहुत सारे कारण हो सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि फोड़े फुंसी अगर बच्चों को हो जाए तो कौन से घरेलू उपाय आप अपना सकते हैं। दोस्तों हल्दी को पीसकर, हल्दी उसमें थोड़े से सरसों के तेल के साथ मिलाइए, उसे एक कटोरी में डालकर तवे पर गर्म कर ले। डायरेक्ट आपको गैस पर नहीं रखना है, केवल गर्म तवे पर रखकर गर्म करना है और रुई से बच्चों के फुंसी पर इसको बांध दें। क्या बताया दोस्तों मैंने आपको, थोड़ी सी हल्दी पाउडर लेना है, ऑर्गेनिक हल्दी लेनी है, उसमें सरसों का तेल डालना है कच्चा, तवे पर रखकर इसको हल्का गुनगुना करना है और बच्चे के जहाँ पर भी फोड़ा हुआ है, फुंसी हुई है, वहाँ पर कॉटन से इसको रखकर उसके ऊपर पट्टी बांध दीजिए। दोस्तों बच्चों को इससे बहुत जल्दी आराम मिलेगा। दूसरा है दोस्तों नीम, नीम की छाल और पत्तियों का लेप फोड़े फुंसी पर लगाएं, इससे बहुत आराम मिलता है। और इसमें आप नीम की निम्बोली भी इस्तेमाल कर सकते हैं और नहाने के समय भी आप पानी में नीम की पत्तियां उबालकर उसे ठंडा करके उस पानी से अपने बच्चों को नहलाएं, इससे भी काफ़ी आराम मिलेगा।
दोस्तों चंदन, मुल्तानी मिट्टी और नींबू, इसके लिए आप एक चम्मच पिसा हुआ चंदन, एक चम्मच पिसी हुई मुल्तानी मिट्टी और एक चम्मच नींबू के रस को अच्छे से मिलाकर लेप बना लें। इसे बच्चे की फुंसी पर लगाएं। दोस्तों इससे बच्चे को ठंडक मिलती है और फुंसी को छोटा होने में मदद मिलती है। बहुत ही उपयोगी साबित होता है। मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। केवल मुल्तानी मिट्टी की तासीर ठंडी होती है, फुंसी में जलन बहुत होती है, इसलिए मुल्तानी मिट्टी को पानी में भिगोकर उसका लेप बना लें और बच्चे के जहाँ भी फुंसी हो रही है वहाँ पर लगा दें। थोड़े समय बाद धो दें, बच्चे को काफ़ी राहत महसूस होगी। दोस्तों मेहंदी, दो कप पानी आपको लेना है, थोड़ी सी मेहंदी डालकर उबाल लें और रुई के फोए से फुंसी को धोएं। आप सोच नहीं सकते दोस्तों बच्चे को कितना आराम मिलेगा। दोस्तों मेहंदी ठंडी भी होती है और बच्चे को इससे फुंसी में काफ़ी राहत भी महसूस होती है। आलू का रस निकाल कर फुंसी पर लगाएं। खाली पेट बड़ों के लिए चार चम्मच, छोटे लोगों बच्चों के लिए दो चम्मच आलू के रस दें, इससे भी बच्चे को काफ़ी राहत मिलेगी। दोस्तों सरसों और तारपीन, फोड़े फुंसी में सरसों का तेल बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, इसलिए आप सरसों के तेल में थोड़ा सा तारपीन का तेल मिला लें और उसे फुंसी पर लगाएं, आपके बच्चे को बहुत जल्दी आराम मिलेगा। नारियल का तेल और कपूर, नारियल के तेल में थोड़ा सा कपूर मिक्स करें, बच्चे के पैर पर उसको, हाथ पर उसको लगा दें। मच्छर नहीं काटेंगे, बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होगा, फोड़े फुंसी भी ठीक हो जाएंगे। बहुत ही पुराने समय से और बहुत ही यूज़फुल उपाय हैं दोस्तों ये। इसके अलावा आप दोस्तों बच्चे की स्किन को ज़्यादा से ज़्यादा साफ़ रखें। अमरूद की पत्तियां अगर आपके पास अवेलेबल हैं तो इनको पानी में उबाल कर पीस लें और उसमें लेप फोड़े पर लगाएं। उसका लेप सॉफ्ट हो जाती हैं उबालने के बाद, थोड़े से पानी में उबालिए और उसको पीस लीजिए और लेप को बच्चे के फोड़े पर लगा दें। लगातार लेप लगाने से फोड़ा अपने आप फूट जाता है दोस्तों, वरना दोस्तों फोड़ा फूटने में भी इतना समय लेता है, बच्चों को फीवर आता है, बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो आप इसको भी अपना सकते हैं, इससे फोड़ा फूट जाता है और जो बच्चे को इन्फेक्शन हो रहा है अंदर ही अंदर वो बाहर निकल जाता है और बच्चे का घाव बहुत जल्दी सूख जाता है। तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी बच्चों को अगर फोड़े फुंसी की समस्या हो जाती है तो आप इन घरेलू उपाय को अपना सकते हैं और इन घरेलू उपाय को अपनाने से आपके बच्चे को बहुत जल्दी राहत मिल सकती है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का video आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching baby mommy help. Thank you. नमस्कार।